टेकनिकल विट्टू फोन में दोस्तों स्वागत है आपका आज मैं आपको बताने वाला हूँ सेमसंग का M30S मेरे पास है इसका जो टच ये नीचे से टूट गया गिलास इसकी वज़े से इसका टच प्रोपर वर्क नहीं कर रहा है तो दोस्तों जैसे ये आप देखेंगे इसमें कुछ-कुछ पॉइंट काम करेंगे कहीं और दबा रहा हूँ तो कहीं और दब रहा है को इस कंडिशन में आपको पूरा फॉल्डर ही चेंज करना पड़ेगा इसका तो जजा को दीऊ है कोई प्रॉलम निए दोस्तों आप खुछ से करेंगे ज्यादा अच्छा है कि खुछ से करेंगे तो बहुत अराम से आप इसको कौर डिisk्छ में डाल सकेंगे इसका टुच मार्किटकेंजिब करना पड़न है इसका ग्लास मिलता है बस अगर ग्लास टूटा हुका तो मगर यह टृच्स इसका काम कर रहा तो इस कंडिशन में हमें पूरा फोल्डर ही चेंज करना पड़ेगा अब मैं जल्दी से इसे खौल देता हूं दोनों तरब से जितने इस कुरू आपको दिखाई दें सारे निकाल लीजिए आप सारे खौल लीजिए अब दोस्तों सबसे पहले इसका बैर्टरी का पता रिमूव कर लिजिए उसके बाद इसका डिस्प्लेवाला पता है यह रिमूव कर लेना यह अलग हो जाएगा उसके बाद यह charging बोर्ड वाला पता और इसका charging बोर्ड निकाल दीजिए और यह volume का पता याद करके disconnect कर लेना नितो कट जाएगा दोस्तों यह बोर्ड अलग हो गया और यह charging बोर्ड अलग ठीक है यह यह एंटिना का वायर होता है यह ना तोटने पाई बस उसके पाद इसकी बैटरी को आप निकल लीजी अ कि यह पहले भी इसकी डिस्प्ले चेंज हो चुकी है इसलिए बैटरी थोड़ी लूज है औरना बैटरी थोड़ी थोड़ी टाइट अरा टाइट निकलती है उसके पाद इसका बोल्यूम का पत्ता भी आप इसका निकाल लेजिए निकल जाएगा आराम से ते छिवक कश कर भी ढिलाई यह भी निकाल लिया जुद्ध कर वी इसका निकाल लिया अब हमने यeki स्थृ को फ्रेम अब इस फ्रेम में से हमें डिस्प्लेय को में करें दोस्तो कैसे करना ये मां आपको बताया है नहीं इस डिस्प्लेय की साइड में ये पन्नी डाली टिक टाइट से पन्नी होगी वो ले लीजिए आप कोई काड टाइप में जो होती है ये दोस्तो इस तरीके से निकल आई ये डिस्प्ले आपके ठीक दोस्तो अब मैं आपको डिस्प्ले इसकी डालने बता जाता हूं ये डिस्प्ले निकल चुक है इसकी किनारियों को आप साफ कर लेना इसकी किनारियों पर पेस्ट लगा नहार है पुराने वाला यह इसके डिस्पले है दोस्तों अब यह डिस्पले मैं आपको बताता हूं अगर आप दिल्ली से हो तो दिल्ली के करोल बाग में आसानी से मिल जाती है आपको यह डिस्पले इस अपर को डिस्पले में अब लहाँ है अब भी थोड़े दिर में आपको समझाने वाला हूं थोड़े देर में क्लियर कर दूहां बेजल्स किसे कहते हैं ठीक दोस्तों तो आपको मैं पेश्ट करना बतायता हूं फिलाल डिस्प्ले इसकी दिखी इसकी पीछे ने स्टिकर लगा हुआ है इसी स्टिकर को आप हटा लीजिए कोई ना कोई एक है कि आपके असपास की दुकाण वालों के पास सप्लाई करता है माल ठीक है दोस्तों बस उसका आपको phone number लेना है और उससे आप display मांग लीजिए आसानी से देगा उससे अपना समान बेखना है ठीक है पीछे का जो ये blue sticker अभी लगा है इस blue sticker को लगे रहन देते हैं क्योंकि ये कहीं भी cutting नहीं कर रहा है कहीं भी problem नहीं कर रहा है इससे क्या रहेगा इससे थोड़ी मजबूती आपकी रहेगी अगर ये किसी sensor के उपर आ रखा होता ये blue color का जो इस्टिकल ब्लू पनी लगी हुई है तो हम इसको अटा देते मगर अभी अठाने की ज़रूत नहीं है इसको अब दोस्तों इसमें है ना हमको paste लगा ना चारो आप आप फैबी बॉंड ले सकते है इस्टेशनरी की दुकान पर मिल जाते है 13-14 रुपए की ये यही काम वो करेगी ठेक है नहीं हो अगर आप को sebenarnya की दुकान फो से आप वो ले सकते हैं सिलोचंद तो आपने देखा यह होगा शिलोचंद से लगा लेजी डिस्प्ले अर उसके बाद हम इस फोल्डर के इस पत्ते को थोड़ा सीधा करके इसके अंदर डाल लेंगे ठीक है इसको सीधा पकड़ लेता हूं लेके बाद यह अपने आप इसके अंदर एकदम फिटम फिट बैटाएगा उसके टेंशन मतले न बिल्कुल फिट बैटता है कहीं दर उदर अब इसमें हम जल्दी से इसको तैयार कर लेते हैं बैटरी रग दी उसके बाद इसमें हम रख देंगे जो जो चीज जहां पर लगी थी ने दोस्तों उसको वापस से लगा देंगे कैमरे को थोड़ा साफ कर लेते हैं कि इसको सुकह क्पड़े से आप साफ कर लीज़ी अगर आपको कैमरे के अंदर कुछ डश्ट दिखाई दे हाथ मुद लगा ना इसमें ठीक है दोस्तों सुकह क्पड़े से लिदी है अब हिस पत्थे में जिजा में लिखा होता और अब दूसरा पत्ता लगा दीजिए बड़े प्यार से लगता दोस्तों ऐसी को टेंशन वाले बात नहीं है ठीक है और इसका अब ये वोल्यूम का पत्ता ये भी आप लगा दीजिए आप 10 मिनट में अपनी डिस्पले आराम से लगा लोगए आपको कहीं जाने की जोरत नहीं पड़ेगी दोस्तों आज के टैम में अगर आप कहीं जाते हैं तो आपको इतना बेकू बनाएंगे कि डिस्पले इसकी इतने की आईगी इसकी डिस्पले इसकी डिस्पले आई कितने किया है यह बता दूँगा आपको मैं इससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि आपको कितना बेकु बुना जाता है शॉप्स पे यह इतना महंगा आता है इतना कुछ महंगा नहीं आता भाई अगर आप कोई चीज भूल जाए ना तो वीडियो को पिछे करके देख लेना कि हमने किस टाइम पर क्या निकाला था है न दोस्तों यह आसान तरीका है मुश्किल कुछ भी नहीं भाई बहुत आसान चीज़े zwey कि अब इसका दोस्तों यह जो सेंसर का पक्ता है न यह सेंसर इसका फिंगर्पिर्प्रिंट्स इसको ऐसे निकाल लिए पीछे जॉंगली डालके अब आप इस पत्ते को यहां रखकर इसके चीज कर दीजिए और इस को अच्छी तरह ऐसे बिठा देजिए दोस्तों आप इसके वोल्यूम बटन ये पहले भी इसने कुछ ये ढकन वगए चेंज करा रहा है कस्टमर में तो आप ये लगा दीजिए और आवर बटन भी है ये भी लगाना है ठीक है दोस्तों इतना होने के बाद आप इसको इस तरीके से लगाएंगे अब मैं आपको इसके डिस्प्ले की लुक दिखाता हूं दोस्तों कैसी है अब इसको ओन कर लेते दोस्तों अब दोस्तों यहां पर मैं एक बात एड़ करना चाहухँ दोस्तों आपके लिए पहले जो हम ने इसके बारे में कुछ बताना चाहूं, यह एक दम सबसे घटिया क्वालिटी की जो डिस्पले होती है, इसकी पहचान कैसे होती है, देखो दोस्तों, यह बात आपको कोई नहीं बताएगा, मगर मैं आपको बता देता हूं, आप ध्यान से देखना दोस्तों, इस पर ध्यान द उसप्ले की जो saving screen होगी जो च्छोटी होगी, इसकी आपकी बी डिख को दिखाई है, जा एक और सिखना ह्ज़ा करेंगे आपको यह का करेंगे तो यह सब देखक होती है, जिसकी दिस्प्ले चोटी होगी हो गयो डेफिनेटलि सब्यगी दिखिए यहां पर आ रही है इसके बेजल्स तो इसके डिस्प्ले भी छोटी आती थी दिखाई देती थी छोटी यह देख लिजिए आप यह बड़े मस्ट चलेगी इसमें कोई प्रोब्लम नहीं आएगी और इस तरीके से अगर आप डिस्प्ले लगाते हैं तो दोस्तों आपके फोन में कभी प्रोब्लम नहीं आने वाली जब तक आप सैट को ठीक से गिराना दो इसमें 15 मिनट के लिए हमें क्या करना है हमें रबर लगा देन नहीं है कि ऐसे ऐसे लगा दीजिए आप इस तरीके से आप इसको रबडिंग कर लेंगे इसकी ठीके दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर कोई आपके सवाल हो तो आप कमेंट करके कुश्चन पूछ सकते हैं मैं आपको पूरा जवाब दूगा उसको ठीके दोस्तों मिलता हो फिर किसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अपने भाई को इजाज़त दीजिए गुड़ बाई